Hello friends, welcome to knitting tutor. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ ये सिंगल कलर की कैप। ये देखिए, बहुत ही इजी तरीके से बनने वाली है। इसे जो बिगनर्स हैं, जिनको सिर्फ उल्टा सीधा या बॉर्डर वगैरह बनाना आता है, बस वो भी इसको आराम से बना सकते हैं। इसमें ज़्यादा बिल्कुल भी कोई घटाना बढ़ाना नहीं है। आप देखेंगे इतना बुन लिया है मैंने, अभी तक मैंने इसमें कोई भी फंदा ना घटाया है ना बढ़ाया है। और ये दोनों तरफ से हम इसको यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए, एक ये वाली साइड भी है और एक ये वाली साइड है। चाहे तो आप एक तरफ से सीधा रख लें और सिलाई थोड़ा इक्वल तरीके से करेंगे तो आप इसे दोनों तरफ से भी ओढ़ सकते हैं। और इस कैप की ख़ास बात यह है कि इसे लेडीज़ और जेंट्स दोनों ही यूज़ कर सकते हैं। बस कलर आप लेडीज़ के लिए थोड़ा खिला सा बना लें और जेंट्स के लिए थोड़ा डार्क कलर बना लें, तो ये दोनों ही यूज़ कर सकते हैं। तो इसको मैं पहले यहाँ से शुरू करना बता देती हूँ कि मैंने यहाँ से शुरू कैसे किया है। सबसे पहले हमने मैंने इसमें 126 फंदे डाले हैं। यहाँ से 126 फंदे मैंने इसमें लिए हैं। डिज़ाइनर फंदे मैंने डाले हैं। डिज़ाइनर फंदे मेरे चैनल पर पहले से हैं, अगर आप देखना चाहें। अगर आपको ये वाले फंदे डालने नहीं आते हैं तो आप वहाँ जाके देख सकते हैं, वहाँ मैंने बहुत डिटेल में बताया है। उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या आई बटन में भी उसका लिंक आपको मिल जाएगा। एक बार मैं यहाँ भी बता देती हूँ कि कैसे डालना है। इस तरह से हम इसमें थोड़े से फंदे डाल के मैं ये डिज़ाइन बताऊंगी। एक बार नीचे की तरफ से लेना है, एक बार ऊपर की तरफ से लेना है, तो ये डिज़ाइन बनता जाएगा। इस तरह से हम इसके थोड़े से फंदे डाल लेंगे। देखिए, इस तरह से फंदे डालेंगे।
Knitting tutor चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करके ऑल पर क्लिक करें हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
ये देखिए, ये यहाँ मैंने सिर्फ 24 फंदे इसमें लिए हैं, सिर्फ आपको बताने के लिए कि ये डिज़ाइन मैंने कैसे बनाया है। सबसे पहले हम शुरू करेंगे दो फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे। ये दो उल्टे बुन लिए, धागा पीछे लेंगे, दो फंदे सीधे बुनेंगे, धागा आगे लेंगे, दो फंदे उल्टे बुनेंगे। इस तरह से हमें ये सिलाई कंप्लीट करनी है। और फिर दूसरी सिलाई पर आ जाएंगे हम, तो हम वहाँ पर भी ऐसे ही बुनेंगे। जो दो फं, जो फंदे हमें सीधे दिख रहे हैं वो सीधे बुन लेंगे और जो उल्टे दिख रहे हैं वो उल्टे बुन लेंगे। पहली ही सिलाई से हम बॉर्डर बनाएंगे इसमें।
पहली सिलाई हो गई हमारी कंप्लीट। ये देखिए, ये हमने पहली सिलाई कंप्लीट कर ली। अब हम दूसरी सिलाई बुनेंगे, वो भी हम ऐसे ही बुनेंगे, दो फंदे उल्टे बुन लिए। ये देखिए, यहाँ से तो हमें ये दिखने शुरू हो जाएंगे, ये हमें सीधे दिख रहे हैं फंदे, तो इनको हम सीधा बुन लेंगे। जो हमें उल्टे दिखाई दे रहे हैं उनको हम उल्टा बुन लेंगे। इस तरह से हम ये सिलाई कंप्लीट करेंगे। इसी तरह से हमें ये दस सिलाई या बारह सिलाई का ये बॉर्डर बनाना है। दस नंबर की सिलाई से हम इसको बना रहे हैं। देखिए, ऊन ली है मैंने, ये गोले वाली ऊन ली है, ये वर्धमान का गोला लिया है मैंने ये। इस तरह से हम दो उल्टे दो सीधे बनाते हुए इसको कंप्लीट कर लेंगे। दूसरी सिलाई है हमारी ये। अब हम तीसरी सिलाई पर आ गए तो देखिए यहाँ से बिल्कुल ये क्लियर दिखने लगेगा। जो उल्टे फंदे दिख रहे हैं उनको उल्टा बुनते जाएंगे और जो सीधे दिख रहे हैं उनको सीधा बुनते जाएंगे। तो हम ऐसे ही ये थोड़ा सा बॉर्डर बना लेंगे। ये देखिए, इस तरीके से हमें ये एक बॉर्डर तैयार कर लेना है, जो कि मैंने ये किया है। ग्यारह लाइनों का ये ग्यारह सिलाई का मैंने ये बॉर्डर किया है। अगर हम इसको इंच टेप से नापेंगे तो देखिए इंच में ये डेढ़ इंच से भी सवा इंच के करीब ये बॉर्डर आ गया है। अगर हम सेंटीमीटर में नापें तो ये साढ़े तीन, तीन साढ़े तीन सेंटीमीटर का ये बॉर्डर आ गया है। इस बॉर्डर को करने के बाद हमें अब ये वाली लाइन बनानी है। ये वाली लाइन हमें तीन तीन सिलाई की बनानी है। तीन सिलाई ये हैं, तीन ये हैं, तीन ये हैं, नौ सिलाई की ये एक पट्टी बनेगी। तो देखिए इसमें हमें कुछ भी नहीं करना है, बस बॉर्डर नहीं बनाना है। सीधी साइड से बुन रहे हैं हम ये, लेकिन उल्टी सिलाई बुनेंगे। ये मैंने इसकी राइट साइड रखी है। ये से चाहें तो आप दोनों साइड से यूज़ कर सकते हैं, दोनों साइड से एक जैसी ही दिखेगी ये। थोड़ा सा बस इसमें डिफरेंस दिखेगा। ये वाली एक लाइन उभरती हुई दिखेगी, दो इसके अंदर रहेंगी यहाँ से, और ये वाली इधर दो बाहर की तरफ रहेंगी और एक ये अंदर को दिखेगी। बस इतना फर्क रहेगा, वरना दोनों साइड से ही अच्छी लगेगी।
ये एक सिलाई हो गई हमारी। अब दूसरी सिलाई करेंगे तो इधर से हमें सीधा रखना है, उधर उल्टा रखना है, यानी कि हम इधर सीधी सिलाई बुनेंगे। देखिए ये सीधी सिलाई बुनने के बाद अब उससे अगली सिलाई आएंगे तो वो उल्टी सिलाई लाएंगे। ये देखिए ये हमारी इस तरह से एक पट्टी जैसी बन गई है। पहले हमने एक उल्टी सिलाई बुनी, फिर एक सीधी बुनी, फिर एक उल्टी बुनी, ये हो गई तीन सिलाई। अब हम फिर इस तरफ आ जाएंगे। अब हमें इधर से बुननी है ये उल्टी। इधर हमारी ये सीधी दिख रही है तीनों सिलाई और उधर उल्टी दिख रही है, तो अब इस बार इधर उल्टी रहेंगी तीनों सिलाई। तीन ही सिलाई हमें इसी तरीके से करनी है। तो इस तरफ हम उल्टी लाएंगे, दूसरी तरफ से हम सीधी बुनेंगे। ये पहली सिलाई उल्टी है, दूसरी सीधी आएगी और तीसरी उल्टी आएगी। तीन सिलाई हमें इसकी बनानी है। ये पहली सिलाई हो गई, दूसरी सिलाई सीधी बनेगी और तीसरी सिलाई उल्टी बनेगी। ये देखिए ये वाली भी हमारी तीन सिलाई कंप्लीट हो गई। पहली उल्टी बुनी, दूसरी सीधी बुनी और तीसरी फिर से उल्टी बुन दी। देखिए ये एक धारी इधर आ गई और एक ये इधर आ गई। अब हमें इधर से भी उल्टी, इधर फिर से उल्टी बुननी है। पहली सिलाई उल्टी, दूसरी सीधी और तीसरी उल्टी। इसी तरह से हमें ये वाली तीन सिलाई भी बनानी है। ये देखिए ये पहली सिलाई आ गई। अब दूसरी सिलाई सीधी और तीसरी सिलाई फिर उल्टी। ये देखिए तीन सिलाई हमारी ये कंप्लीट हो चुकी है। अब इस तरह से ये तीन पट्टियां बन गई, एक दो तीन, नौ सिलाई की ये पट्टियां बनेंगी। ये वाला पोर्शन हमने बनाया है, ये और ये, इस तरीके से ये बॉर्डर के बाद। अब इसके बाद हमें फिर से यही बॉर्डर बनाना है। जितनी सिलाई हमने यहाँ की है उतनी ही सिलाई का बॉर्डर ऊपर बनाना है। तो बस हमें यहाँ से बॉर्डर बनाना शुरू कर देना है। दो फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे, इसी तरह से हमें ये एक, दो, तीन बॉर्डर बनाने हैं और यहाँ चौथी बार में हमें सिर्फ चार सिलाई करनी है। ये देखिए इस तरह से ये पहली सिलाई आ गई। अब दूसरी सिलाई उसी तरह से जो फंदा उल्टा दिख रहा है उसको उल्टा बनाएंगे, जो सीधे देखिए ये सीधे दिख रहे हैं तो इनको हम सीधा बना लेंगे। देखिए इस तरह से हम एक बॉर्डर और बनाएंगे और उसके बाद फिर यही रिपीट करेंगे जो हमने यहाँ रिपीट किया है। ये देखिए अब हम इसको नाप लेंगे। यहाँ हमने ये तीन बॉर्डर बनाए हैं, एक, दो, तीन, और तीन ही ये धारी बनाई है। और यहाँ एंड में मैंने ये अभी मेरी यहाँ तीन सिलाई हुई हैं, तीन या चार सिलाई आप इसकी कर लेंगे। और उसके बाद हम इसको अब घटाना शुरू करेंगे। तो हम एक बार देख लेते हैं कि कितनी हमारी ये लेंथ आई है। यहाँ से आया है ये करीब साढ़े छः, साढ़े छः ये आया है। अब मैं आपको नाप लेना बताती हूँ कि ये लंबाई हमें किस तरीके से रखनी है, कि ये हमें यहाँ से यहाँ तक कितना रखना है। तो आप जिसके लिए भी बना रहे हैं उसके सर का नाप आप लेंगे। ये मैं बड़ों के लिए बना रही हूँ तो मैंने इसमें वन ट्वेंटी सिक्स फंदे रखे हैं। देखिए नाप हम कैसे लेंगे, जहाँ तक भी हमें ये बनानी है यहाँ से लेना शुरू करेंगे हम। जैसे कि हमें ये पूरा कान कवर करने तक बनानी है। अगर आपको कान से ऊपर ऊपर बनानी है तो आप यहाँ से लेंगे या यहाँ से लेंगे या यहाँ से लेंगे। मैंने इसको यहाँ से लिया है कान के नीचे से, और इसको पूरा यहाँ से हम जब नापेंगे, यहाँ भी हम देखिए यहाँ मेरी ये सोलह इंच के करीब बैठ रही है। ये मैंने पूरा कान कवर करने के लिए नहीं लिया है। देखिए यहाँ से मैं इसको लूँगी। आपको जितना भी चौड़ा लंबा ये बनाना है, यहाँ ये देखिए ये कान के यहाँ से लिया है मैंने, तो मैं इसको सोलह इंच की बनाऊंगी।
यहाँ पर। और बड़ा अगर आपको करना है तो आप इसको नीचे करेंगे तो ये आपको सत्रह इंच की हो जाएगी। उसी हिसाब से आपको ये बनाना है। यानी अब मैं सोलह इंच की अगर बनाऊंगी तो मेरा हाफ सोलह का ही आधा आएगा आठ इंच। तो मैंने इसको आठ इंच रखना है, लेकिन हमारा ये हो रहा है साढ़े छः इंच। तो हमारा डेढ़ इंच अभी एक से डेढ़ इंच ये ऊपर जो हम फंदे अभी घटाएंगे उसमें बन जाएगा। तो ये हमारा पूरा आ जाएगा। अब हमें इसको घटाना शुरू करना है। ये मैं फिर से बता दूं, अगर आप इसको और गहरा बनाना चाहते हैं तो आप इसको थोड़ा सा और बना सकते हैं। अब हम देखेंगे कि इसको हमें कैसे घटाना है। ये वाले फंदे, ये जो हमारे उल्टे फंदे आ रहे हैं, इनको हमें दो फंदे का एक फंदा करना है। सीधे फंदे सीधे बुने जाएंगे, ये दो के दो ऐसे ही बुने जाएंगे, धागा आगे लेके ये दो फंदे का एक फंदा करना है। बस उल्टे वाले जो फंदे आ रहे हैं इनको दो फंदे का एक फंदा करेंगे, धागा पीछे लेंगे, दो फंदे सीधे बुनेंगे। अब हमारा ये एक उल्टा दो सीधे रह गए यहाँ पर। इसी तरह से हम ये सिलाई कंप्लीट कर लेंगे। ये देखिए, ये हमने सिलाई पूरी इसी तरह से कंप्लीट कर ली है। अब सब जगह यहाँ दो फंदे सीधे, एक फंदा उल्टा, दो फंदे सीधे, एक फंदा उल्टा, इस तरह से रह गया है ये। अब हमें इसके बाद इसमें चार सिलाई करनी है। जो फंदा सीधा दिखेगा उसको सीधा बुनना है और जो उल्टा दिखेगा वो उल्टा बुनना है। ये वाली सिलाई हम नहीं गिनेंगे जो हमने घटाए हैं, इसके बाद हमें चार सिलाई बुननी है। तो देखिए, जो फंदा हम, ये पहले फंदे दो उल्टे हैं तो इनको हम उल्टा बुन लेंगे। पहले हमारे दो फंदे सीधे थे यहाँ, अब एक फंदा सीधा रह गया, तो इसको सीधी तरफ से ये एक फंदा उल्टा रहेगा और उल्टी तरफ से यहाँ। अब हमें कोई भी फंदा घटाना नहीं है, चार सिलाई हम ऐसे ही बुनेंगे। सीधे फंदे पर सीधा फंदा, उल्टे फंदे पर उल्टा फंदा। चार सिलाई के बाद हम फिर से फंदे घटाएंगे। ये देखिए इस तरह से, और ये इस साइड से। ये देखिए, ये अब हमने घटाने वाली जो सिलाई है उसको छोड़ के चार सिलाई और बुन ली है। इसी तरह से सीधे फंदे पर सीधा फंदा और उल्टे फंदे पर उल्टा फंदा, कि ये इस साइड से आई और दूसरी साइड से हमने ये दो फंदे का एक फंदा कर दिया था, तो ये इधर से एक फंदा रह गया। अब हमें इसमें फिर से फंदे घटाने हैं।
ये फंदे हमें उसी तरह से घटाने हैं जो हमारे ये उल्टे फंदे दिख रहे हैं, इनमें दो का एक करेंगे, जो सीधा दिख रहा है इसको सीधा बुनेंगे। दो फंदे का एक फंदा कर दिया, सीधा फंदा सीधा बुन दिया, फिर आगे लेंगे धागा, फिर दो फंदे का एक फंदा करेंगे, धागा पीछे लेंगे, एक फंदा सीधा बुनेंगे। इसी तरह से हमें ये पूरी सिलाई कंप्लीट करनी है। ये देखिए, अब यहाँ से आगे हमारा एक फंदा सीधा एक फंदा उल्टा रह जाएगा। ये देखिए, ये हमारी कंप्लीट हो चुकी है सिलाई। ये उल्टे उल्टे फंदे हमने यहाँ दो का एक दो का एक करते हुए ये सिलाई कंप्लीट कर ली। अब हम इस तरफ आएंगे और फिर से चार सिलाई बुनेंगे। अब हमारा ये एक सीधा रह गया है, एक उल्टा। आधे फंदे हमारे कम हो चुके हैं इसमें से। अब हमें चार सिलाई ऐसे ही बुननी है। जो फंदा सीधा दिखेगा उसको सीधा बुनेंगे, जो उल्टा दिखेगा उसको उल्टा बुनेंगे। अब हमारे ये रह गए हैं एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा। इस तरह से हम ये चार सिलाई कंप्लीट करेंगे। ये देखिए, ये हमने अब एक फंदा सीधा एक फंदा उल्टा बुनते हुए यहाँ चार सिलाई बुन ली है। अब हम इसके और फंदे घटाएंगे। पहले हम इसको नाप लेते हैं कि हमारा इसमें कितनी कमी है। आठ इंच हमें इसको बनाना है। तो ये देखेंगे हम, ये पौने आठ के करीब बन गया है, इतना हमारा ये बन गया है। तो अभी हम इसमें दो तीन सिलाई और कर लेंगे फंदे घटाते हुए। उसके बाद हम ये सारे फंदे बंद कर देंगे। पहला फंदा ऐसे ही बिना बुना ले लेंगे। देखिए, ये एक उल्टा है, एक सीधा है। ये दो फंदे का एक फंदा कर दिया, दो फंदे का एक फंदा कर दिया। सारे फंदे अब ये सीधे हो जाएंगे, उल्टे फंदे इसमें ख़त्म हो जाएंगे। ये देखिए, इस तरीके से ये सिलाई हम कंप्लीट कर लेंगे। ये देखिए, इस तरह से हमें ये सिलाई कंप्लीट करनी है। ये देखिए, ये सारे फंदे हमारे अब बंद हो गए। ये उल्टी सिलाई हम उल्टे फंदे अब हमारे ये ख़त्म हो चुके हैं। अब हमारे ये सीधे सीधे फंदे रह गए हैं सीधी तरफ से, उल्टी तरफ से हम ये सारे फंदे उल्टे बुनेंगे। अब इसमें कोई भी उल्टा सीधा फंदा नहीं है, सारे एक जैसे बुने जाएंगे।
एक सिलाई है ये उल्टी लेकर जाऊंगी मैं और एक सिलाई हम सीधी लाएंगे। ये देखिए, ये मैंने उल्टी सिलाई पूरी करने के बाद एक सिलाई इसमें सीधी बना ली। अब हमें ये सारे फंदे बंद करने हैं। आप चाहें तो ये सारे फंदे बंद करके इसको सुई से सिल सकते हैं या यहाँ से थोड़ा सा धागा काट के तब इसके अंदर सुई डाल के सारे फंदों में तब भी बंद कर सकते हैं, या जिस तरह से मैं बता रही हूँ इस तरह से बंद कर सकते हैं। ये आपके ऊपर है कि आप यहाँ किस किस तरीके से बंद करना चाहते हैं। ये मैं दो दो फंदे एक साथ लेके बुन रही हूँ सारी सिलाई, और उसके बाद ये मैं सारे फंदे जो भी बचेंगे वो एक फंदे के ऊपर से उतार दूंगी। इसी तरह से बंद करती हूँ मैं। अगर आपको किसी और तरीके से बंद करना है तो आप इसे किसी भी तरह से बंद कर सकते हैं। बस ये सारे फंदे एक जगह बंद होने हैं, यानी कि हमें यहाँ गोलाई देनी है। देखिए अब हमारे ये इतने थोड़े से फंदे रह गए हैं। ये जितने भी हों, कम ज़्यादा कितने भी हो सकते हैं, आपके बीस हो सकते हैं, पंद्रह हो सकते हैं, पच्चीस हो सकते हैं, उससे कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ेगा। इस तरह से एक एक फंदे के ऊपर सारे फंदे ये उतार देंगे। बस ध्यान रखें कि ये वाला फंदा सिलाई से ना निकले, इसलिए इस, इसके ऊपर उंगली रख के रखेंगे। अब हमारी कैप तैयार हो चुकी है, बस हमें इसकी सिलाई करनी है। ये देखिए इस तरीके से इसकी यहाँ गोलाई आ जाएगी। अब हम इसकी सिलाई करेंगे। ये जो हमने बिना बुने फंदे, एक फंदा बिना बुना लेते हैं, इसको लेते हुए हमें इसमें सिलाई करनी है। बस आपको यहाँ ध्यान रखना है कि जो हमारी ये लाइंस हैं, ये हमारी इस तरह से एक के सीध में दूसरी आनी चाहिए, ये ऊपर नीचे नहीं होनी चाहिए। सिलाई के टाइम आपको इस बात का ख़ास ख्याल रखना है कि हमारी ये लाइंस ऊपर नीचे ना हो जाएं।
देखिए यहाँ से और यहाँ देखिए, अगर हम ये एक चैन हमारी ये बच गई है और यहाँ पर हमारी ये पूरी चैन ख़त्म हो गई है तो हम इसको इसी में ले देंगे। मैं इधर से दिखा देती हूँ। यहाँ हमारी ये चैन ख़त्म हो चुकी है, इसमें टाँका आ गया ये, यहाँ पर हमारी एक चैन बाकी है। तो हम इसको किस तरह से एडजस्ट करेंगे? ये वाली चेन ली और जिसमें हमने सिला था उसी में दोबारा ले लेंगे। अब हमारी ये बराबर आ जाएगी, ये देखिए बिल्कुल सीध में आ जाएगी। इस तरह से आपको इसको एडजस्ट करना है। बस ये बिल्कुल सीध में आनी चाहिए, आगे पीछे नहीं आनी चाहिए। तो हम इसकी सिलाई कंप्लीट कर लेंगे। ये देखिए ये इसकी सिलाई कर ली है हमने। अब ये हमारी कैप हो चुकी है तैयार। तैयार हम अगर इसको नापेंगे तो देखिए ये यहाँ से और ये हमारी सवा आठ के करीब ये हो गई है कंप्लीट। तो अब ये बिल्कुल कान कवर होने लायक ये पूरी पूरी बनी है। अगर आप इसे छोटी बनाना चाहते हैं कि कान से ऊपर ऊपर रखना चाहते हैं तो आप इसको थोड़ा छोटा बना सकते हैं। यानी कि आप दो दो सिलाई इसकी हर बॉर्डर में कम कर सकते हैं, उस हिसाब से ये थोड़ा छोटा हो जाएगा। छोटे के बच्चे की बना रहे हैं आप तो ये दो बॉर्डर बना सकते हैं, आप यहाँ से इसको बंद कर सकते हैं। तो ये आपको अपने हिसाब से एडजस्ट करनी है। तो देखिए ये बनने के बाद ये देखिए ये पूरी कान यहाँ तक इसके इतने कवर हो रहे हैं। यहाँ से आप देखेंगे बिल्कुल गोलाई एकदम परफेक्ट आई है इसकी। इस तरीके से ये इसको लेडीज़ और जेंट्स दोनों ही इसको यूज़ कर सकते हैं। फुल साइज़ की कैप है ये और 126 स्टिचेस से मैंने इसको बनाया है। उम्मीद है आपको ये अच्छे से समझ आ गई होगी। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरा चैनल सब्सक्राइब करें। Thank you.